वैसालिजले में बेखौफ अपराधियों का तांडव लगतार जारी है ताजा मामला हाजीपुर से है जहां अपराधियों ने एक वार फिल्ड पुलिस को धत्ता बताते हुए दिन दहारे ज्वेलरी सौप में लूट की घटना को अंजाम दिया है अपराधियों ने लाखों के जेवराथ की लूट की है दो बाइक से चार की संख्या में आए अपराधियों ने पिस्तॉल की नोक पर लूट की घटना को अंजाम दिया है बताया गया कि अपराधियों ने पहले दुकान का सटर बंद कर दिया इसके बाद दुकान संचालक उमेश साकी जवर्दस्त पिटाई की इसके बाद पिस्तॉल की नोक पर सौप में रखे तमाम सोने चांदी के आबुसन और दराज में मौजूद नकद एक लाग रुपैन लूट कर फरार हो गया अपराधियों के फरार होने के बाद दुकान संचालक के दौरा सौर मचाने पर आजपास के लोग जमा हुए और पुलिस को घटना के सूचना दी गई वहीं घटना की सूटना मिलने के बाद मौके पर अद्योगिक थानावा नगर थाने की पुलिस के साथ वैसाली स्पी रविरंजन भी पहुँच गया उन्होंने दुकान संचालक से बात कर घटना की जानकारी ली मौके पर मौझूद वैसाली एस्पीर रवी रंजन ने बताया कि हम लोग चानबीन में यहां आए हैं कुछ संदिक्दों की सिनाक्त की गई है चापे मारी की जा रही है जल्द ही अपराधियों की पहचान कर गिरफतार कर लिया जाएगा किधने के संदिक्दों करते हैं ऐसे हुँआ जाए जाएट नोट लोडुब्रम्रा चीहिंन में आथा है किस्थियर फेतम प्रिकल पीष्टन विराज रुजा ही लूट लगो एक लाख रुपया था रायती नीको लो चान दी था, रायक लगो लगो दूसर कर अच्छा राम सुना था अधियो गुली ले बीचला था एक के अपाजी साने की बात है वाज एक के स्कुटी से कुछ मिला है सर कुछ ना कुछ संदिक्तों को हम लोगों ने सिनाख किया है अपरे माली की जाजी जा सर भारिंग और भी यह था नए ने ऐसी कुछ सोच है